Good morning students, myself Asha ma'am, your English teacher. आज मैं आपको आपकी बुक Honeydew की fifth poem The School Boy पढ़ाने वाली हूँ। तो पहले पोएम पढ़ने से पहले देखिए क्या बताया गया है। The school boy in the poem is not a happy child. कि इस पोएम में जो स्कूल बॉय है वो एक हैप्पी चाइल्ड नहीं है, वो बच्चा खुश नहीं है। What makes him unhappy? तो किस बात से वो नाराज़ है? Why does he compare himself to a bird that live in a cage? वो अपने आप को एक ऐसे पक्षी से तुलना करता है जो कि पिंजरे में रहता है। और a plant that withers when it should blossom, और उस पौधे से अपनी तुलना करना है, करता है जो कि मुरझाया हुआ है और जबकि उसको अभी खिलना चाहिए। तो हम देखते हैं कि ये बच्चा नाराज़ क्यों है। हमारी पोएम शुरू करते हैं। फर्स्ट स्टैंजा देखिए। I love to rise in a summer morn. तो बच्चा कहता है कि मुझे समर मॉर्न मतलब गर्मियों की सुबह उठना पसंद है। भाई मैं गर्मी की सुबह उठना पसंद करता हूँ। When the bird sing on every tree, जब हर पेड़ पर जो पक्षी हैं वो चहचहाते हैं, गाना गाते हैं पक्षी। The distant huntsman winds his horn, और शिकारी जो हैं वो कहीं दूर से अपना बिगुल बजाते हैं। And the skylark sings with me, और जो चातक पक्षी है, स्काई लार्क ये पक्षी होता है एक, वो मेरे साथ गाना गाते हैं। ओह what sweet company, कि ये कितना अच्छा साथ है मेरा। मतलब बच्चा कहता है कि गर्मियों की सुबह उसको उठना अच्छा लगता है, उसको पक्षियों के गीत गाना अच्छा लगता है, शिकारी दूर से कहीं बिगुल बजाते हैं और जो चातक पक्षी हैं वो उसके साथ गाते हैं, तो उसे ये कंपनी जो है वो बहुत अच्छी लगती है। But to go to school in a summer morn, oh it drives all joy away. लेकिन गर्मियों की सुबह स्कूल जाना उसकी सारी खुशियों को छीन लेता है। ड्राइव्स ऑल जॉय अवे मतलब उसकी सभी खुशियों को ये छीन लेता है। Under a cruel eye outworn, cruel eye निर्दयी आँख। अब ये निर्दयी आँख किसकी है? ये उसके टीचर की है। Under a cruel eye outworn the little one spend the day in sighing and dismay. मतलब उस छोटे बच्चे को उस निर्दयी आँख के नीचे, मतलब अपने टीचर की निगरानी में पूरा दिन बिताना पड़ता है, आह भरते हुए उदासी से। डिसमे क्या होता है? उदासी। आह then at times I drooping sit, फिर उस समय मैं झुका हुआ बैठा रहता हूँ। And spend many an anxious hour, और कई घंटे बिताता हूँ, दुखी घंटे, एंक्शियस मतलब चिंता में कई टाइम बिताता हूँ मैं। Nor in my book can I take delight, और मुझे अपनी पुस्तकों में कोई खुशी नहीं मिलती। Nor sit in the learning's bower worn through with the dreary shower.
मतलब किसी भी बुक में उसको खुशी नहीं मिलती और ना ही विद्यालय के बगीचे में वो कहीं भी बैठ पाता है और ना ही फव्वारे में भी, मतलब उसको जो ड्रेरी शावर है वो फव्वारा भी उसको अच्छा नहीं लगता, वो भी उसे बुरा लगता है। इन चीज़ों में उसे कोई आनंद नहीं मिलता। ना तो वो बगीचे में बैठना चाहता है और ना ही उसको वो फव्वारा, वो शावर अच्छा लगता है। How can the bird that is born for joy sit in a cage and sing. तो वो अपनी तुलना एक पक्षी से करता है कि वो पक्षी जिसका जन्म आनंद लेने के लिए हुआ है, जॉय मतलब आनंद लेने के लिए उसका जन्म हुआ है, वो पिंजरे में बैठ के कैसे गाना गा सकता है। How can a child when fears annoy but droop his tender wing and forgot his forget his youthful spring. तो किस तरह से एक बच्चा इस डर में रह सकता है, फियर्स अनोय मतलब एक बच्चा इस डर में कैसे रह सकता है। Droop his tender wings, tender हैं कोमल, विंग्स उसके पंख, मतलब अपने कोमल पंखों को झुकाए हुए, ड्रूप होता है झुकाना, भाई वो बच्चा इस डर में कैसे रहे और अपने कोमल पंखों को झुकाए हुए अपने युवा बसंत को वो कैसे भूल जाए। फॉरगेट मतलब भूल जाना, his youthful spring अपना जो युवा बसंत है मतलब उसका जो ये अच्छा टाइम है वो उसको कैसे भूल जाए। O father and mother if buds are nipped and blossoms blown away. तो वो कहता है कि अरे माताओं और पिताओं, यदि कलियों को पहले ही काट दिया जाएगा, बड्स क्या होती कलियां, भाई कलियों को खिलने से पहले ही काट दिया जाएगा और उनके फूलों को दूर बहा दिया जाएगा, ब्लॉसम्स होती हैं कलियां खिलना, ब्लोन अवे भाई हवा से उनके पंखों को दूर बहा दिया जाएगा, उनके फूलों को दूर बहा दिया जाएगा। And if the tender plants are stripped, और वो जो नाजुक नाजुक पौधे हैं उनको उनके बसंत टाइम पे ही काट दिया जाएगा। Of their joy in springing day, springing मतलब उनको उनके खिलने के टाइम पर, उनके खुशनुमा दिनों में, उनके वसंत के टाइम पे यदि उनको काट दिया जाएगा, by sorrow and cares dismay, तो वे दुखी, भयभीत और उदास हो जाएंगे। सोरो क्या होता है? दुख, डिसमे उदासी। तो मतलब उन छोटे छोटे पौधों को यदि खिलने से पहले ही काट दिया जाएगा तो वो तो उदास हो जाएंगे। How shall the summer arise in joy और the summer fruits appear. तो किस तरह से जो गर्मी की ऋतु है वो खुशीपूर्वक कैसे आएगी। समर अराइज इन जॉय मतलब वो गर्मी की ऋतु खुशी कैसे लाएगी, और द समर फ्रूट्स अपीयर, या फिर गर्मी में किस तरह फल पैदा होंगे। तो कहने का मतलब ये है कि छोटे छोटे बच्चों को उनके छोटे से मतलब बहुत जल्दी ही स्कूल भेज दिया जाता है, तो वो शायद अपना वो बचपन बिता नहीं पाते। तो वही फीलिंग एक बच्चा इस पोएम में दिखाना चाहता है कि उसे जो सुबह का टाइम है उसे खेलना पसंद है, लेकिन उसको क्या करना पड़ता है कि स्कूल जाके अपने टीचर के आगे चुपचाप बैठना पड़ता है। तो इस पोएम में जो स्कूल बॉय है ये बहुत उदास है और अपनी फीलिंग्स को शेयर करता है। विलियम ब्लेक इस पोएम के पोएट हैं। आई होप आपको ये पोएम अच्छे से क्लियर हो गई होगी। Thank you.